गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मिशन शिक्षण संवाद की साप्ताहिक वर्कशीट में आज प्रस्तुत है कक्षा सात गृह शिल्प विषय के अंतर्गत पाठ पाँच, वायु ध्वनि एवं मृदा प्रदूषण। आज हम पढ़ेंगे मृदा प्रदूषण, इसके कारण और प्रभाव। लर्निंग आउटकम, बच्चे मृदा प्रदूषण क्या है, होता है, क्यों होता है, समझ सकेंगे। मृदा प्रदूषण से कैसे बचे यह भी समझ सकेंगे। आइए जानते हैं मृदा प्रदूषण। मिट्टी की भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में किसी प्रकार का अवांछित परिवर्तन जो सभी जीवों, पर्यावरण, पौधों के लिए हानिकारक हो, उसे मृदा प्रदूषण कहते हैं। कीटनाशक दवा, रासायनिक उर्वरक, जहरीली गैसें, पॉलीथीन बैग, प्लास्टिक के डिब्बे आदि कुछ मृदा प्रदूषक हैं। मृदा द्वारा अवशोषित प्रदूषित जल भी मृदा को प्रदूषित करता है। इस तरह प्रदूषित मिट्टी में उपजाई गई फसल मानव एवं अन्य जीवों के शरीर में पहुंचकर उनके स्वास्थ्य पर हानिकारक प्रभाव डालती है। मृदा प्रदूषण के कारण घरेलू एवं औद्योगिक कचरे एवं वनों की लगातार कटाई से, रासायनिक पदार्थों द्वारा प्रदूषित तेल ईंधन का मिट्टी में मिलना, इलेक्ट्रॉनिक का अवशिष्ट उत्पादन द्वारा। आइए अब मृदा प्रदूषण के प्रभाव को जानते हैं। विभिन्न प्रकार के प्रदूषक मिलकर मिट्टी को विषाक्त बनाते हैं। मृदा प्रदूषण हमारी खाद्य श्रृंखला की नींव को नष्ट कर देती है। प्रदूषित मिट्टी बारिश के पानी के माध्यम से नदियों के पानी को प्रदूषित कर देती है। मृदा प्रदूषण को रोकने के उपाय। घरेलू कचरे का नियंत्रण, कूड़ा फेंकने की उच, का उचित प्रबंधन हो, जल निकासी की उत्तम व्यवस्था, नदियों में कचरा ना बहाएं, वनों की कटाई पर रोक, अधिक से अधिक पौधे लगाएं, अवशिष्ट सामग्री की रिसाइकलिंग कर पुनः प्रयोग करें, मृदा के उपयोग के लिए शासन द्वारा निर्धारित मापदंडों का नियम से पालन करें।
इन्हें भी जानें। पाँच दिसंबर को विश्व मृदा प्रदूषण दिवस मनाया जाता है बच्चों।
बच्चों, बारूदी बम एवं पटाखों में कार्बन, सल्फर तथा पोस्ट पोटेशियम नाइट्रस जैसे रासायनिक पदार्थ होते हैं। इनके विस्फोट के समय तेज ध्वनि के साथ साथ प्रकाश भी उत्पन्न होता है। ग्रीन हाउस प्रभाव carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydroxyl radical और क्लोरोफ्लोरोकार्बन द्वारा घटित होता है। वायुमंडल में इन हानिकारक गैसों की मोटी चादर सी बन जाती है। इस चादर से होकर सूर्य की किरणें धरती तक की सतह पर पहुंचकर धरती के तापमान को बढ़ाती हैं, परंतु धरती की ऊष्मा को यह चादर वापस अंतरिक्ष में नहीं जाने देती है। इससे धरती का तापमान बढ़ता जा रहा है। इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। हरी पत्तियों सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड तथा मृदा से जल प्राप्त करके भोजन बनाने की क्रिया संपन्न करती हैं।
बच्चों, यहाँ पर एक चित्र ग्रीन हाउस का दिया गया है तथा ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है इसका भी चित्र दिया गया। आप लोग इसे पढ़ें, समझें और अपनी कॉपी में बनाएं। विश्व अभ्यास कार्य, विश्व मृदा प्रदूषण दिवस कब मनाया जाता है? पटाखों में पाए जाने वाले रासायनिक पदार्थों के नाम लिखिए। तीसरा प्रश्न है, मृदा प्रदूषण ना हो इसके लिए आप लोग लोगों को क्या सुझाव देंगे, वर्णन कीजिए। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है? सभी प्रश्नों को बच्चे अपनी कॉपी में लिखेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ आज का यह अभ्यास समाप्त हुआ। धन्यवाद बच्चों।